Himalaya Crista Pro has superior protein whey. The healthy way to fitness.
इस वक्त हम दिल्ली के कर्तव्य पथ पर हैं और मेरे ठीक पीछे इंडिया गेट है। आमतौर पे इंडिया गेट यहाँ से स्पष्ट दिखाई देता है, लेकिन आज मंगलवार की सुबह धुंध की चादर छाई हुई है। कुछ भी नहीं पता चल रहा है कि आखिरकार दूसरे छोर पे क्या है। और अगर हम हालात राष्ट्रपति भवन वाले छोर की करें तो वहां भी स्थिति कितनी गंभीर है, हमारे वीडियो सहयोगी मृदुल आपको दिखाएंगे। आमतौर पे राष्ट्रपति भवन बिल्कुल साफ दिखाई देता है यहां से, लेकिन इस वक्त राष्ट्रपति भवन धुंध की चादर से ढका हुआ है। यानी कि ये कुल मिला के बताने के लिए काफी है कि दिल्ली में इस वक्त हवा की हालात कितने खराब हैं। अगर हम आंकड़ों की बात करें तो सफर के डेटा के अनुसार इस वक्त दिल्ली के ओवरऑल हिस्सों में AQI level air quality index 385 है, वेरी पुअर कैटेगरी पे है और सीवियर कैटेगरी की तरफ बढ़ रहा है। अगर सीपीसीबी की लगभग रियल टाइम डेटा जिसको माना जाता है उसकी हम बात करें तो दिल्ली के कई इलाकों में स्थिति इस वक्त बेहद ही गंभीर है। ये दिल्ली का आईटीओ बेहद ही इंपॉर्टेंट हिस्सा माना जाता है, 417 यानी कि सीवियर कैटेगरी में। अगर हम आनंद विहार की बात करें तो वहां स्थिति और भी ज्यादा खराब है, 445 एक्यूआई, यानी कि इस वक्त दिल्ली में हवा सांस लेने के लिहाज से बेहद ही खराब है। CAQM commission for air quality management के हिसाब से नवंबर के शुरुआती दिनों में धीमी हवा की रफ्तार और पराली के जलने की घटनाओं की वजह से एक्यूआई लेवल लगातार खराब होने की संभावना थी, सीवियर कैटेगरी में रहने की संभावना थी और अब सच्चाई भी सीएक्यूएम के प्रेडिक्शंस की तरह दिखाई दे रही है। एक्सपर्ट्स की माने, हेल्थ एक्सपर्ट्स की माने तो ऐसी खराब एक्यूआई में कई लोगों को अलग-अलग तरह की परेशानियां हो सकती है और खास तौर पे उन लोगों को जिनके, जिनको सांस की बीमारी पहले से ही है, उनके लिए ये हवा बेहद ही अनसेफ मानी जाती है।
देखिए, दिल्ली की अगर ओवरऑल बात की जाए तो जो ओवरऑल AQI इंडेक्स है वो 385 है और कई इलाकों में 500 से ज्यादा है। यानी हवा इतनी जहरीली है कि अगर कोई व्यक्ति बहुत देर तक बाहर रहता है, इस हवा में सांस लेता है, तो उसको सांस से जुड़ी जो तकलीफें हैं वो शुरू हो सकती हैं। इसके प्रमुख तौर पे तीन चार कारण हैं जिसकी वजह से दिल्ली में जो है स्थिति बनी हुई है कि दिल्ली एक तरीके, एक तरीके का गैस चैम्बर में तब्दील हो चुकी है। इसमें सबसे पहला जो कारण है वो है अनफेवरेबल वेदर कंडीशन, यानी जो हवा है वो नहीं चल रही है, जो स्मॉग है वो ठहरा हुआ है, जिसकी वजह से जो एक्यूआई लेवल है वो बहुत ज्यादा बना हुआ है। इसके अलावा गाड़ियों से जुड़ा हुआ जो प्रदूषण है वो है, कंस्ट्रक्शन जो एक्टिविटीज है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज पर बैन लगा दिया गया है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, चाहे वो डिफेंस के हों, रेलवेज के हों, एनएचआई के हों, इन तमाम प्रोजेक्ट्स को इजाजत दी गई है कि आप कार्य कर सकते हैं। तो ये और इसके अलावा जो पराली जो जलाई जा रही है पड़ोसी राज्यों में, चाहे वो हरियाणा हो, पंजाब हो, उत्तर प्रदेश हो, ये तमाम चीजों की वजह से जो दिल्ली में प्रदूषण है वो इतना ज्यादा है इस वक्त कि दिल्ली के अंदर जो हवा है वो पूरी तरीके से जहरीली हो चुकी है। क्योंकि अगर आप ज्यादा देर तक इस हवा में रहते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया कि एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि सांस से जुड़ी तकलीफें, कार्डियक कॉम्प्लिकेशंस, अन्य हेल्थ कॉम्प्लिकेशन ये आपको शुरू हो सकते हैं। एक छोटी सी बात मैं और बताऊं अपने दर्शकों को कि अगले छह दिनों तक दिल्ली को कोई राहत नहीं मिलने वाली है। दिल्ली का जो एक्यूआई लेवल है वो या तो पुअर कैटेगरी में रहेगा या सीवियर कैटेगरी में रहेगा। यानी जो दिल्ली की स्थिति है स्मॉग से और वायु प्रदूषण से दिल्ली वालों को कम से कम अगले छह दिनों तक राहत मिलने की उम्मीद नहीं है।